नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सुभास और आप सभी का स्वागत करता हूँ ये के ओलाइन सपोर्ट यूट्यूब चानल पर दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गूगल एट्सिंट पीन के विज़ा जाता है और अगर हमें गूगल एट्सिंट पीन भेजा जाता है तो हम कैसे पता कर सकते हैं कि पीन कब भेजा गया है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरा आप से एक रिक्वेस्ट अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आये हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे साथ में एक बेल बटन गिया हुआ है उसे भी प्रेज कर लिजे आने वाली यूट्यूब से र जो है गूगल की तरब से एक जनरेट किया जाता है जो कि आपके एड्रेस को वहरीफाइब करता है दोस्तों अगर आप यूट्यूब चानल करते हैं या फिर एक वेबसाइट करते हैं तो उसमें दोस्तों आपको पैमेंट लेने के लिए आपको गूगल एड्सिन के साथ जॉइंट होना पड़ता है तो गूगल एड्सिन जो होता है दोस्तों आपके एड्रेस को वहरीफाइब करता है कि जिस एड्रेस से आप अपना एक एड्सिन एकाउंट क्रेट किये हैं क्या वह सही है या फिर गलत है इसका वहरीफाइब करने के लिए गूगल की तरब से एक गूगल एड्सिन पीन वेरिफाइब किया जाता है तो दोस्तों एड्रेस को वेरिफाइब करने के लिए ही गूगल एड्सिन पीन वेरिफाइब कर लिए आपको भेजा जाता है तो दोस्तों गूगल एड्सिन पीन आपको तभी भेजा जाता है जब आपके एड्रेस के बाद गूगल की तरब से आपको एक Google Ads in पीन वेंदेशे की वेंदा जाता है जो कि आपके एड्रेस पर आता तो दोस्तों जो एड्रेस आप अपने Google Ads in पर देते हैं वहां पर जो अपका एड्रेस होता है उसी इसके पाद जब गूगल आड्सिंग की तरफ से हमें भेजा जाता है तो हम कैसे पता करेंगे कि वह कहां सिखता है इसके लिए दोस्तों हम अपने मॉबाइल के स्क्रीन पर आपको लेजा गया है इसको जानने के लिए दूस्तों आपको क्या करना आप अपने यूट्यूब चानल को लॉग इन कर लिजेगा, उसके बाद चैनल वाले सेक्शन में आपको आना है, जैसा कि आप अभी देख सकते हैं, लेप्ट साइड में यहाँ पे चैनल का उप्शन है, उसके बाद दोस्तो मॉनिटाजेशन वाले उप्शन पर आपको जाना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं AdSync Settings का एक option है इस पर आपको click करना है तो दोस्तों इसको जब भी आप अपने mobile phone से check करेंगे तो आप अपना Chrome browser for desktop site को on कर लिजेगा देख सकते हैं हमारा जो फीन भेजा जाता है एड्रेस को verify करने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं एक action का बटन है तो यहाँ पर हम action वाले बटन पर click करके हम अपने address को verify करा सकते हैं जैसा कि आपका जो फीन है आप देख सकते हैं 14 जोन 2019 को जो है फोस्ट किया गया है आपको 2-4 सब्ता की अंदर में जो है आपके billing address पे जो है आपका फीन आ जाएगा और उसके बाद अपने जो है आपका फीन को verify कर लेना है तो नीचे आप देख सकते हैं एक verify का option है इस verify वाले option पर click करके आपको फीन इंटर करके आपको अपना verify करना है तो दोस्तों जैसा ह पीन हमारे पास आजाता है हम verify करके आपको दिखाएंगे और इस related एक वीडियो आपको इस चानल पर मिल जाएगी दोस्तों इस वीडियो पर बस इतना ही सिर्फ यही बताना था कि आप अपने google ads in account पर कैसे check कर पाएंगे कि आपके billing address पर आपको google ads in की तरफ से पीन कब गया है तो कुछ इस परकार से दोस्तों आप चेक कर पाएंगे तो दोस्तों मैं उमीद करता हूं कि आपको पता चल गया है कि google ads in क्या होता है और इसे आप कैसे check कर सकते हैं कि आपके लिए google ads in पीन जो है भेज़ा गया है उसका status आप कैसे check कर पाएंगे अगर आपको ये अगली वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरू कीजेगा दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और इंट्रेस्टिंग टॉपिक के साथ थैंक्स पर वाच्ची जाएगी बंदेवाद